नमस्कार दोस्तों, मैं एक बार फिर आपके सामने कुछ इम्पोर्टेंट पॉइंट्स लेकर आ, आई हूँ जो polity से रिलेटेड हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। आ, हम सब जानते हैं कि जब आ, हमारे देश पे अंग्रेज़ों का शासन था आ, हमने बहुत सारी प्रताड़नाएँ झेली हैं उनके द्वारा जो की गई थी हम पे। तो जब अंग्रेज़ लोग हम हमारा हमारा देश जब आज़ाद हुआ, अंग्रेज़ लोग हमें छोड़ के गए और उसी समय भारत और पाकिस्तान का विभाजन हो गया। तो आ, हमारा भारत जैसा आज दिखता है पहले वैसा नहीं था उस समय। ये कई छोटे छोटे रियासतों में बट गया था उस समय। तो इन रियासतों को एकत्रित करने का काम तीन लोगों ने किया था। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। भारत के सभी रियासतों को एक कर यूनियन बनाने में मह, महत्वपूर्ण योगदान देने वाले तीन लोग थे Sardar Patel, B P Menon, Mountbatten. जो बी पी मेनन थे ये आई आई ए एस थे। तीन राज्यों ने इनका विरोध किया कि हम नहीं मिलेंगे या इन्होंने जो तीन राज्य थे इन्होंने कोई अपनी अलग अलग मांगे रखी और इन्होंने इस चीज़ का विरोध किया। इसमें पहला था हैदराबाद। हैदराबाद आ, कह रहा था कि हम आ, अलग देश बनाएँगे। वो अलग देश की मांग कर रहा था और जिससे वहाँ पर अराजकता फैलने लगी। और फिर इसके बाद सरदार पटेल सरदार पटेल ने आर्मी भेजकर ऑपरेशन पोलो चला दिया वहाँ पर और इसे भारत में मिला लिया। दूसरा था जूनागढ़। जूनागढ़ की मांग थी पाकिस्तान में जाने की। वो कह रहा था कि हम पाकिस्तान जाएँगे, पाकिस्तान से मिलेंगे। यहाँ का जो शासक था वो मुस्लिम था, जबकि यहाँ की अधिकांश जो जनता थी वो हिंदू थी। यहाँ पर जनमत संग्रह कराया गया और जनमत संग्रह के द्वारा इसे भारत में मिला लिया गया। तीसरा था जम्मू एंड कश्मीर, जिसका विवाद आज तक चलता आया है। जम्मू कश्मीर स्वतंत्र राष्ट्र बनाने की मांग कर रहा था। इसने मांग की यहाँ के शासक डोगरा वंश के हरि सिंह थे, जो कि एक हिंदू थे। पाकिस्तानियों के आतंक के कारण 26 अक्टूबर उन्नीस को विलय पत्र पर हस्ताक्षर कर ये भारत में शामिल हो गए। सरदार पटेल ने इन्हें भी भारत में शामिल कर लिया। आ, पर इसका विवाद अभी तक नहीं सुलझा था। आ, अब इसका विवाद लगभग सुलझ गया है। अभी तक ये विवाद चलते चलते अब ये विवाद सुलझा है। धारा 370 के कारण ये विवाद ये जो राज्य था ये विवाद में था।
पर अब ये एक राज्य ना होकर, अब ये एक राज्य नहीं रह गया है, अब इसे केंद्र शासित प्रदेश बना दिया गया है जिसका सीधा कांटेक्ट हमारे सेंट्रल गवर्नमेंट सेंट्रल गवर्नमेंट से इसका सीधा कांटेक्ट होगा और वही यहाँ की देख रेख करेगी। तो अब पाकिस्तानी इसे लेने की साजिश में नाकामयाब होंगे। भारतीय संविधान को संविधान सभा ने 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को अपनाया। भारत का संविधान 26 नवंबर जनवरी 1950 में लागू हुआ। ये बन तो गया था 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास में ही, ये बन के तैयार हो गया था और इसे अपना भी लिया गया था, लेकिन इसे लागू किया गया 26 जनवरी 1950 को। पहला नागरिकता अधिनियम सन 1955 में आया। 1986 में इसमें पहला संविधान संशोधन हुआ। फिर इसी प्रकार और कई संविधान संशोधन हुए नागरिकता कानून में। इसके पश्चात उन्नीस सौ बानवे, सन 2003, सन 2005 में इसमें संशोधन किया गया। भारत में नागरिकता ब्रिटेन से ली गई है। हमारी नागरिकता किस प्रकार की है? हमारी एकल नागरिकता है। मीन्स हमें आ, हमारे यहाँ राज्य की अलग नागरिकता और देश की अलग नागरिकता नहीं होती है। हम केवल इंडियन सिटीजनशिप को ही अडॉप्ट करते हैं, लेते हैं और हमारे देश की नागरिकता इस प्रकार एकल नागरिकता कहलाती है। तो आगे मिलते हैं और ऐसे कई कंटेंट के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।